जय हिंद बच्चों, कैसे हो आप सब लोग? आशा करता हूँ आप और आपके परिवार में सब स्वस्थ होंगे और सब खुश होंगे। आप लोगों के लिए एक और लॉजिकल Reasoning का मैं वीडियो लेकर आया हूँ। इस वीडियो में आज मैंने सिर्फ एक Question लिया है, जो Question है बैठक व्यवस्था का, seating arrangement का। एक अच्छा टफ Question है, ठीक। Question थोड़ा सा बड़ा है, इसलिए हिंदी और इंग्लिश दोनों को अलग-अलग स्लाइड में मैंने टाइप करके वीडियो के अंदर फीड किया है। तो आप एक बात देखना कि जब Question पहले हिंदी स्लाइड में आएगा, उसके ही पाँच सेकंड बाद वही Question इंग्लिश में, तो आप में से जिस भी व्यक्ति को जिस भी लैंग्वेज में वो Question सॉल्व करना है वो उससे कर लेना। और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नीचे आप देखेंगे तो मैं वो एग्जैक्ट टाइमिंग बता दूंगा हिंदी और इंग्लिश की स्लाइड कहाँ पे आपको मिलेगी, तो उससे आप Question को खुद से सॉल्व कर लेना। लेकिन एक बात मेरी ये ध्यान रखना कि Question को खुद से सॉल्व करे बगैर आप सॉल्यूशन नहीं देखेंगे, पहली चीज ये। दूसरी चीज ये कि आप एक तय समय सीमा में ही इस Question को सॉल्व करेंगे और वो समय सीमा है तीन मिनट। आप एक स्टॉप वॉच लगा के रखिए और उस Question को तीन मिनट में सॉल्व करने की कोशिश करिए। तीन नहीं तो चार मिनट ले लीजिएगा आप, लेकिन ऐसा नहीं है कि आप Question देख के करे जा रहे हैं दस मिनट पंद्रह मिनट, नहीं। आना जरूरी है Question, लेकिन समय में भी आना जरूरी है, तो ये बात ध्यान रखिएगा। Question ये रहा आपके सामने। तो देखिए Question ये है कि Question में ये बोल रहा है कि आठ लोग हैं, आठ लोग हैं, वो आठ लोग हैं A B C D E F G और एच। ये आठ लोग जो है एक रेखा में बैठे हैं और चार लोग जो है उत्तर की ओर, मतलब नॉर्थ की ओर देख रहे हैं, ऊपर की ओर, और चार लोग जो है दक्षिण की ओर देख रहे हैं, साउथ की ओर। तो पहली चीज तो ये क्लियर हो गई कि आपकी लाइन जो होगी ऐसी होगी हॉरिजॉन्टल, क्योंकि अगर चार लोग होते हैं जो कि ईस्ट की ओर देखते हैं, चार वेस्ट की ओर, मतलब पूर्व और पश्चिम, तो लाइन हो जाती है आपकी वर्टिकल। लेकिन यहाँ पे आपको बोल के रखा है चार ऊपर दिख रहे हैं, चार नीचे, मतलब उत्तर और दक्षिण। तो इस स्थिति में एक चीज तो ये पता चल गई कि आपकी लाइन जो होगी वो होगी हॉरिजॉन्टल, ठीक है। तो आपने हॉरिजॉन्टल लाइन बना दी और इस हॉरिजॉन्टल लाइन पे आपको कितने लोग बिठाने, आठ। तो एक बात ध्यान रखिएगा, इक्वल इक्वल डिस्टेंस पे आपको हर व्यक्ति को बिठाना है। तो ये हो गया पहला व्यक्ति, ये दूसरा व्यक्ति, ये तीसरा, ये चौथा, ये पांचवा, छठा, सातवां और ये हो गया आठवां। अपने हिसाब से यूं मत बिठा देना एक दो तीन चार करके। दो कोने जो हैं, ये जो कॉर्नर्स हैं, इन पे बैठना जरूरी है व्यक्ति का। ये जो एंड्स है, ये जो छोर है, इस पे बैठना जरूरी है व्यक्ति का। अब इस पे चार लोग जो है ऊपर की ओर देख रहे हैं, चार लोग जो है नीचे की ओर देख रहे हैं। वो कौन से चार लोग हैं मेरे को नहीं पता, ठीक है। अब थोड़ा Question को थोड़ा ध्यान से देखना।
जब आप पहले पॉइंट से करना शुरू करेंगे इस Question को कि ए एफ के बाएं से चौथे स्थान पर है जो कि उत्तर दिशा की ओर मुंह करके बैठा है, वह जी का पड़ोसी नहीं है, इसमें कोई सी भी चीज़ किसी की भी प्लेस क्लियर नहीं है आपको। तो ऐसा पॉइंट्स आप उठाएंगे तो ये आपको बहुत तकलीफ में डाल देगा, क्योंकि इसकी एक अलग अलग व्यवस्था लेके आपको एज्यूम करना पड़ेगा कि शायद यहाँ बैठा हो, शायद यहाँ बैठा हो। तो ये पॉइंट ना लूंगा। ध्यान रखना जब Question मिक्स होता है जिसमें कुछ लोग ऊपर देख रहे हो, कुछ लोग नीचे देख रहे हो, ऐसी सर्कल में कुछ लोग अंदर कुछ लोग बाहर, तो ऐसी स्थिति में ऐसा पॉइंट सबसे पहले आप उठाना जिसमें व्यक्ति की पोजीशन और डायरेक्शन क्लियर हो। जैसे इस वाले Question में मैं देखूंगा कि जो पांचवा Question है और पांचवा पॉइंट है उसमें चीजें क्लियर देके रखी हुई है आपको। क्या बोला देखो, एच सी के दाएं से चौथे स्थान पर है, ठीक है, एच का स्थान सी के संदर्भ में देके रखा हुआ है, H is four to the right of C. उसके बाद में बोला जो एक कोने पर बैठा है। अब थोड़ा ध्यान से सुनना, एच सी के दाएं से चौथे स्थान पर है, H is fourth to the right of C, जो English में आएगा वो, ये वो किसके लिए होगा, ये पीछे चलते हुए, पीछे चलते हुए जो पहला वाला व्यक्ति आएगा ये उसके लिए होगा। तो यहां पे वो किसके लिए हो गया, सी के लिए। और जो करके एक पॉइंट बोला है आगे, वो पॉइंट ये बोला है कि वह उत्तर दिशा की ओर देख रहा है, and he is facing the north direction, मतलब सी जो है उत्तर दिशा की ओर देख रहा है और इसके राइट से फोर्थ पोजीशन पे है एच। अब सुनना, सी एक कोने पर भी बैठा है बोला है, एक कोने पर बैठा है, तो सबसे पहली चीज देखो, सी अगर कोने पे बैठा है तो सी या तो इधर कोने पे बैठेगा या तो इधर वाले कोने पे बैठेगा। लेकिन सी यदि इधर वाले कोने पे बैठेगा और सी जो करके बोला उत्तर दिशा की ओर भी देख रहा है, चलो उत्तर की ओर दिखा दिया। अब यहां से क्या इसके दाएं से चौथे स्थान पे बैठ पाएगा, राइट से फोर्थ पे? बिल्कुल नहीं बैठ पाएगा। कारण ये कि ये खुद राइट हैंड पे, तो इसके फोर्थ पोजीशन पे कोई बैठ ही नहीं पाएगा। तो ये मेरे को पता चल गया सी इधर वाले छोर पे तो नहीं होगा, सी बैठेगा इधर, ये देखेगा नॉर्थ की ओर, और पहले वाले पॉइंट पे आया इसके में फर्स्ट हाफ पे, तो H is fourth to the right of C, H C के दाएं से चौथे स्थान पे है। ये यहां से पहला, ये दूसरा, ये तीसरा, ये हो गया चौथा, ये बिठा दिया आपने एच को, ठीक है। तो ये पहला पॉइंट आपका कंप्लीट हो गया जो कि मैंने लिया पॉइंट नंबर फिफ्थ। अब इसी से रिलेटेड आप देखते जाएंगे कि इन दोनों से कोई दूसरा पॉइंट आपको मिल रहा है क्या। पॉइंट्स भले आपके जो काम के वो लो, रैंडमली लो, भले जरूरी नहीं है क्रम से चलना, क्रम से चलोगे तो दिक्कत देगा ये Question. आप अपने मतलब के पॉइंट ढूंढोगे। पांचवे के पांच जैसे आप पॉइंट नंबर देखोगे दूसरा, दूसरे पॉइंट में बोला है जी दोनों में से किसी एक कोने पर बैठा है। अब जी जो है, जो दो कोने हैं, जो दो सिरे हैं, जो दो छोर हैं, उन दोनों में से किसी एक पे बैठा है। एक कोना पहले से भर चुका है, ऑब्वियस सी बात है, अब वो भी कोने पर ही बैठा है जी, तो एक कोना भर चुका है तो बचे हुए कोने पे बैठेगा जी। ये बचे हुए कोने पे मैंने बिठा दिया जी को। ये पॉइंट दूसरा हो गया। इस पॉइंट दूसरे के बाद आप लेंगे पॉइंट नंबर थर्ड। क्या बोला है, दोनों कोनों पर बैठे लोग एक दूसरे की विपरीत दिशा की ओर देख रहे हैं। जो दो लोग एंड्स पे बैठे हैं जैसे कि सी और जी, ये एक दूसरे की अपोजिट डायरेक्शन में देख रहे हैं, विपरीत दिशाओं की ओर देख रहे हैं। तो सी ऊपर की ओर देख रहा है तो दूसरे छोर पर, दूसरे एंड पर बैठा व्यक्ति जी नीचे की ओर, दक्षिण की ओर देखेगा। ये था आपका पॉइंट नंबर थर्ड। इसके बाद आप देखेंगे रिलेटेड में तो पॉइंट नंबर आपको मिलेगा पहला, ए एफ के दाएं से चौथे स्थान पर बैठा है।
ए जो है एफ के दाएं से चौथे स्थान, दाएं बोला है बाएं, सॉरी बाएं बोला है, ए एफ के बाएं से चौथे स्थान पर बैठा है जो उत्तर दिशा की ओर मुंह करके बैठा है। सुनते जाना आप थोड़ा ध्यान से कि ए जो है उसकी पोजीशन है fourth to the left of F. A F के बाएं से चौथे स्थान पर बैठा है और एफ के लिए दो चीजें बोल के रखी है। पहली चीज तो ये नॉर्थ डायरेक्शन में देख रहा है, दूसरी चीज है जी का पड़ोसी नहीं है, तो एफ पड़ोसी नहीं है जी का, तो यहां पे तो बैठ नहीं सकता, यहां पे बैठ नहीं सकता। अब एफ की और दूसरी पोजीशन कौन सी हो सकती है, थोड़ा सुनना, ये सारी पोजीशन हो सकती है लेकिन कहां कहां नहीं बैठ सकता, थोड़ा ध्यान से सुनते जाना। सपोज मैंने एफ को बिठा दिया यहां पे, एफ कहां देखेगा, ऊपर की ओर, नॉर्थ की ओर। तो अगर मैं नॉर्थ में बिठा दूं तो क्या इसके लेफ्ट से फोर्थ पोजीशन पे ये बैठ पाएगा? नहीं बैठ पाएगा, तो ये हो गई कैंसिल। एफ यहां भी नहीं बैठ पाएगा। एफ को अगर मैं यहां बिठा दूं, एफ ऊपर की ओर देखेगा तो क्या उसके लेफ्ट से फोर्थ पोजीशन पे ए आ पाएगा? नहीं, बिल्कुल भी नहीं आ पाएगा, तो एफ यहां भी नहीं बैठेगा। एफ को यहां बिठा दूं तो इससे फोर्थ लेफ्ट पे बैठ सकता है क्या ए? एक दो तीन, नहीं, यहां भी नहीं बैठ सकता। एफ के लिए मात्र एक जगह बची, ये ये हो गया एफ, ये ऊपर की ओर दिख रहा है जो कि बोल के रखा है नॉर्थ डायरेक्शन की ओर देख रहा है, उसके फोर्थ लेफ्ट पे है ए, एक दो तीन चार, ये हो गया आपका ए। ठीक है, इसके अलावा और कोई सी भी पोजीशन नहीं है जहां पे एफ बैठ सकता है। ये हो गया पॉइंट नंबर आपका फर्स्ट। अब पॉइंट नंबर सिक्स देखो, पॉइंट नंबर सिक्स बोल रहा है ए और एफ एक दूसरे की विपरीत दिशाओं में देख रहे हैं। A and F are facing opposite direction to each other. F अगर ऊपर की ओर देख रहा है तो ए उससे अपोजिट डायरेक्शन में देखेगा, मतलब कहां देखेगा वो, नीचे की ओर, तो नीचे की ओर दिखा दिया उसको। और छठे के बाद आप पॉइंट देखेंगे कि पॉइंट नंबर सातवां बोल रहा है एफ के दोनों पड़ोसी एफ से विपरीत दिशा की ओर देख रहे हैं। Both the neighbours of F are facing the direction opposite to F. F जिस भी दिशा में देख रहा है उसके दोनों पड़ोसी उसके विपरीत डायरेक्शन में देख रहे हैं। एफ ऊपर देख रहा है तो उसके दोनों जो पड़ोसी है वो विपरीत मतलब नीचे की ओर देखेंगे। ठीक है, अब सुनना, चार लोग दक्षिण की ओर देख रहे थे, चार लोग उत्तर की ओर, चार नॉर्थ की ओर, चार साउथ की ओर। अब साउथ वाले चार मेरे को मिल चुके, एक, ये दो, ये तीन, ये चार। ए एच, ये नाम इसका नहीं पता और कोने पर बैठा हुआ है जी, यहां लिख देता हूं ताकि आपको दिक्कत ना आए। चार मिल चुके साउथ वाले, तो बचे हुए जितने भी लोग होंगे सब ऊपर की ओर देखेंगे, ये ये उत्तर की ओर देख रहे हैं तो बचे हुए ये भी कहां देखेंगे, उत्तर की ओर। ठीक है, ये था पॉइंट नंबर सातवां। आखिरी पॉइंट बचा है आपका पॉइंट नंबर फोर्थ, वो क्या बोल रहा है देखो, ई जो है डी के दाएं से तीसरे स्थान पर है, E is third, E is third to the right of D. ठीक है, ई जो है डी के दाएं से तीसरे स्थान पर होगा, जो कि दक्षिण दिशा में नहीं देख रहा, जो मतलब वापस वो करके बोला हुआ है डी के लिए। डी जो है वो साउथ में नहीं दिख रहा, तो साउथ में नहीं दिख रहा तो कहां दिख रहा होगा, नॉर्थ की ओर दिख रहा होगा। अब नॉर्थ की ओर मेरे पास दो ही बंदे बैठे हुए हैं, एक ये एक ये। अब मैं दोनों में से जगह में बिठा के देख लेता हूं डी को। सपोज मैं डी को बिठा लेता हूं इधर, उसके थर्ड राइट में मेरे को ई को बिठाना है, क्योंकि बोल के रखा है ई डी के दाएं से तीसरे स्थान पर है, ठीक है। अब डी को यहां बिठा दे, उसके दाएं से इसके राइट से थर्ड पोजीशन, एक ये दो ये तीन, बैठ नहीं पाएगा ई यहाँ पे क्योंकि पहले से जगह भरी हुई है। तो डी बैठेगा मेरा यहाँ पे, डी को यहां बिठा दिया और उसके थर्ड राइट पे ई बैठेगा, ये एक ये दो ये तीन, ये बैठ गया आपका यहाँ पे ई। सब बैठ चुके हैं, एक स्थान बचा है, व्यक्ति भी बचा एक, ये बिठा दिया आपने यहाँ पे बी को। Question पूरा कंप्लीट। लास्ट पॉइंट फिर रिपीट कर रहा हूं, ई जो है वो डी के राइट से थर्ड पोजीशन पर है। डी कहीं ना कहीं बैठेगा, उसके राइट से थर्ड पोजीशन पे ई बैठेगा, लेकिन कहां पे वो पता नहीं है। लेकिन डी के लिए एक चीज बोली कि वो साउथ में नहीं दिख रहा, दक्षिण में नहीं दिख रहा, तो वो उत्तर की ओर दिख रहा होगा। उत्तर के सिर्फ दो लोग थे मेरे पास, यहां बिठाता तो इससे बंधा हुआ है ई, थर्ड राइट पे ई बैठ ही नहीं पाता, तो डी को यहां बिठाया, इसके थर्ड राइट से ई पे यहां पे बिठा दिया। एक व्यक्ति बचा ये बी, और जगह भी बची एक, बी को यहां बिठा दिया। Question क्या है, बी के दाएं से चौथे स्थान पर कौन है, वो is fourth to the right of B. ये रहा बी, बी ऊपर की ओर देख रहा है तो उसका राइट होगा इस साइड पे, ये एक, ये दो, ये तीन, ये चार, ये हो गया आपका आंसर कि ई जो है वो बी के राइट से फोर्थ पोजीशन पर है। ये हो गया आपका आंसर। एक ही Question था, बाकी Question भी इसके अंदर बना सकते हो कि एक के एग्जैक्ट लेफ्ट पे कौन बैठा है, आ, कौन से दो व्यक्ति मध्य में मिडिल में बैठे हुए हैं, तो वो एक बार आपका पूरा स्ट्रक्चर बन जाएगा तो कैसा भी Question पूछ ले सब बन सकते हैं, ठीक है। तो ये था आपका आज का वीडियो। अपन वापस मैं आप लोगों के लिए एक नया वीडियो लेकर आऊंगा, लेकिन आप मेरे को comment बॉक्स में बताना कि किस किस बच्चे से तीन मिनट के अंदर ये Question सॉल्व हो गया, ईमानदारी से तीन मिनट के अंदर ये Question सॉल्व हो गया, ठीक। और वीडियो को प्लीज लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल पे आप नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए। जय हिंद। अपना और अपने परिवार वालों का ध्यान रखिए।